हेलो सुपर लर्नर्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब एकदम फिट फाइन और बढ़िया हो। हमने शुरू किया था Class 9 से एक चैप्टर जिसका नाम था acid bases and salts, जिसका आज हम देखने वाले लेक्चर नंबर 4। उसमें सारी चीजें हम देखेंगे जो पेज नंबर 68 टू 73 पे आती है। गाइज लेक्चर 1 2 3 ऑलरेडी अपलोडेड है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो उसको जाके एक्सप्लोर करना। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में इन सारे चैप्टर्स का भी लिंक मौजूद है, laws of motion, work and energy, current electricity, reflection of light, energy flow in ecosystem, classification of plants and measurement of matter. तो इनके लिंक्स को भी आप जाकर के चेक कर सकते हो, सारे के सारे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो अगर आपको इनमें से कोई भी चैप्टर पढ़ना हो या फिर आपकी किसी दोस्त को जरूरत हो तो चेक जरूर करना, उनके साथ शेयर कर लेना। आप लोगों के लिए स्पेशली मैंने एक नया बनाया टेलीग्राम का channel, this is only for my super learners of class 9। आप सिंपली टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो Class 9 शुभम, या फिर आप कमेंट में पिंड लिंक से भी ज्वाइन कर सकते हो। बच्चों ये टेलीग्राम चैनल पे काफी सारे लाइव लेक्चर्स के बारे में इंफॉर्मेशन आते रहता है और बाकी जो भी क्लासेस आते हैं वो सबसे पहले यहाँ पे मिल जाता है, तो do join it. My name is Shubham Jha, an educator by choice, a certified memory coach and a creative learner, and let's get started. हमने अब तक इस चैप्टर में बहुत सारी चीजों के बारे में बात किया। हमने बात किया एसिड्स के बारे में डिटेल में, हमने बात किया बेसिस के बारे में, लेकिन what about salt? तो आज के लेक्चर में हम सॉल्ट के बारे में बात करेंगे। ध्यान से सुनना, तीन प्रकार के सॉल्ट हो सकते हैं, एसिडिक, बेसिक एंड न्यूट्रल। देखते हैं कैसे। मैं एक एक्सपेरिमेंट करता हूं जिसमें मैं क्या करूंगा कि मैं 10 ml water लूंगा और उसके अंदर मैं 1 ग्राम नमक डालूंगा अलग अलग प्रकार का, जैसे कि मैं डाल रहा हूं sodium chloride, ammonium chloride, sodium bicarbonate. तो एक काम करते हैं, एक बीकर में पानी ले लेते हैं, 1 2 3 10, सब में 10-10 ml पानी है मान लो, और इस 10-10 ml पानी में मैं क्या करता हूँ, 1 ग्राम पहले मैं NaCl डालता हूँ, सोडियम क्लोराइड, दूसरे में मैं NH4Cl डालता हूँ, अमोनियम क्लोराइड, और तीसरे में मैं डाल देता हूँ NaHCO3, sodium bicarbonate. ये तीनों एक प्रकार के सॉल्ट है, इन तीनों को मैं इसमें डाल देता हूं। तो बेसिकली यहाँ पे जो पीएच मुझे मिलेगा, जब मैं पीएच पेपर पे एक ड्रॉप लूंगा यहाँ से, पीएच पेपर पे डालूंगा तो वो ग्रीन कलर का हो जाएगा, मतलब कि पीएच क्या है, न्यूट्रल है, 7 है, ये 7 है इसका पीएच का value and it is neutral, ठीक है। फिर जब मैं ये वाले दूसरे वाले सॉल्यूशन का चेक करूंगा तो इसमें मुझे थोड़ा सा स्लाइटली रेड कलर दिखेगा, मतलब कि एसिडिक है और पीएच की वैल्यू लेस देन 7 है। थर्ड वाले मैं देखूंगा तो पीएच की वैल्यू ग्रेटर देन 7 और थोड़ा मुझे ब्लूइश मिलेगा, that means कि ये थोड़ा सा बेसिक है। तो बेसिकली देखो NaCl, NH4Cl and NaHCO3, इन तीनों को जब मैं चेक करता हूं पीएच पेपर द्वारा तो मुझे पता चलता है कि पहला वाला पीएच 7 है और वो न्यूट्रल है, दूसरे वाले का अमोनियम क्लोराइड का पीएच लेस देन 7 है और वो एसिडिक है, और तीसरा वाला NaHCO3 इसका पीएच ग्रेटर देन 7 है और ये बेसिक है। Is it clear? ये सारी पीएच के बारे में हमने ऑलरेडी पिछले लेक्चर्स में बात करा है, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो न्यूट्रल, एसिडिक एंड बेसिक, तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये सॉल्ट सॉल्यूशन अगर न्यूट्रल, एसिडिक और बेसिक है तो बेसिकली वो सॉल्ट न्यूट्रल, एसिडिक और बेसिक होगा।
अच्छे से समझते हैं कि न्यूट्रल सॉल्ट किसको कहते हैं, बेसिक सॉल्ट किसको कहते हैं और एसिडिक सॉल्ट किसको कहते हैं। देखो मेरी बात सुनना, a neutral salt is formed, एक न्यूट्रल सॉल्ट तब बनता है जब न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होता है of a strong acid by a strong base. तो अगर तुम्हारे पास स्ट्रॉन्ग एसिड है और स्ट्रॉन्ग बेस है और उसका तुम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कर रहे हो तो acid plus base gives you salt plus water, तो सॉल्ट मिलता है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, तुम्हारा स्ट्रॉन्ग बेस होगा, तब जो तुम्हें सॉल्ट मिलेगा that is a neutral salt and उसका पीएच इक्वल होता है 7 के, क्योंकि वो न्यूट्रल है। अच्छा, सिमिलरली अगर मैं बात करूं, an acidic salt is formed by neutralization reaction between a strong acid and a weak base. अगर तुम्हारे पास स्ट्रॉन्ग एसिड है, ध्यान से सुनना, स्ट्रॉन्ग एसिड है और वीक बेस है और उनके बीच में अगर तुम एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन करोगे तो स्ट्रॉन्ग वाला जीत जाएगा, तो तुम्हें मिलेगा एक एसिडिक सॉल्ट। जो भी एसिडिक सॉल्ट होता है उसकी जो पीएच वैल्यू होती है वो हमेशा लेस देन 7 होती है, लेस देन 7 एसिडिक होता है। सिमिलरली अगर मैं एक बेसिक सॉल्ट की बात करूं तो वो बनता है by neutralization reaction between a weak acid and a strong base. Basic salt की बात करें तो बेस स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, एसिड वीक होना चाहिए। अच्छा, इसके अगर मैं पीएच की बात करूंगा तो बेसिक सॉल्ट का जो पीएच होता है वो ग्रेटर देन 7 होता है। तो आपको यहां पे समझ में आ गया कि what is a neutral salt, what is a acidic salt and what is a basic salt, और कैसे ये बनता है और इनके पीएच वैल्यूज क्या होती है। स्टूडेंट्स थोड़ा आगे बढ़ते हैं और कुछ सॉल्ट के एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे कि सोडियम सल्फेट, ये एक न्यूट्रल सॉल्ट है, that means कि इसकी पीएच वैल्यू 7 होगी। पोटेशियम क्लोराइड, ये भी एक न्यूट्रल सॉल्ट है, इसका पीएच का वैल्यू 7 होगा। अमोनियम नाइट्रेट, ये एक एसिडिक सॉल्ट है, पीएच का वैल्यू 7 से कम होगा। सोडियम कार्बोनेट, ये एक बेसिक सॉल्ट है, 7 से ज्यादा होगा पीएच। सोडियम एसिटेट, ये एक बेसिक सॉल्ट है, 7 से ज्यादा होगा पीएच का वैल्यू। सोडियम क्लोराइड, ये एक न्यूट्रल सॉल्ट है, इसका पीएच वैल्यू 7 होगा। I hope कि यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। Okay, so let me ask you some questions. Dash is a neutral salt, इनमें से कौन सा एक न्यूट्रल सॉल्ट है? NaCl, NaCO3, CH3COONa या फिर नन। नाम बता देता हूं मैं, sodium chloride, sodium carbonate, sodium acetate, sodium acetate and none. इन सबका नाम है, आपको कमेंट करके इसका आंसर देना है। Let's go to the next question. pH of acidic salt is, अगर एसिडिक सॉल्ट की मैं बात करूं तो उसकी पीएच कितनी होगी? More than 7, less than 7, equal to 7 या नन। आपको ए बी सी डी भी आप लिख के बता सकते हो, टू ए थ्री बी ऐसा करके भी आंसर बता सकते हो। I hope कि आप दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट में दे दोगे, आपके प्रैक्टिस के लिए था ये। Let's move further. अब हम एक अगले कॉन्सेप्ट की बात करेंगे जिसका नाम है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। अब ये बहुत ज्यादा जरूरी है और इसको समझने के लिए मैं दो एक्टिविटीज लूंगा जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया है। एक्टिविटी नंबर 1 की बात करता है जिसमें हम क्या करने वाले हैं, take some crystals of blue vitriol. Blue vitriol का मतलब होता है कॉपर सल्फेट, जो कि उसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होगा इन अ टेस्ट ट्यूब। तो मैंने एक टेस्ट ट्यूब लिया और इस टेस्ट ट्यूब में मैं थोड़ा सा ब्लू विट्रॉल ले लिया।
ब्लू विट्रॉल होता है कॉपर सल्फेट, ये बात याद रखना। और ये ब्लू इसलिए क्योंकि इसके अंदर पानी है, विल टॉक अबाउट इट। अब एक काम करो, heat the test tube on a low flame of a burner. तो एक बर्नर लगा दो लो फ्लेम के साथ और उसको हीट करना शुरू करो। जब आप हीट करोगे, on heating salt loses the water of crystallization. इसके अंदर जो सॉल्ट है, इसके अंदर से जो वाटर है वो एवापोरेट हो जाएगा और इसका जो कलर हो जाएगा blue coloured crystals of copper sulphate turns to white powder. वो जो ब्लू कलर का था, देख रहे हो ये ब्लू कलर का था, ये कैसा हो गया, व्हाइट कलर का हो गया। और इसमें जो वाटर थे, the white powder is called as anhydrous copper sulphate. ये जो व्हाइट पाउडर है इसको कॉपर सल्फेट ही बोलते हैं, लेकिन ये एनहाइड्रस है। एनहाइड्रस मतलब जिसमें पानी नहीं बचा है। तो पानी का क्या हुआ, ये पानी बेसिकली एवापोरेट हो गया। देख रहे हो तुम यहाँ पे, यहाँ पे देखो, ये पानी बेसिकली एवापोरेट हो गया। Is it clear? तो हमारे पास ब्लू विट्रॉल था कॉपर सल्फेट, उसके अंदर पानी था, जब उसको हमने हीट किया तो पानी निकल गया और हमारे पास बच गया एनहाइड्रियस कॉपर सल्फेट। अच्छा, रिएक्शन से देखते हैं जरा सा, ये एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट हमें कैसे मिलता है। जब मेरे पास copper sulphate dot five H two होता, मतलब इसमें पांच पानी के मॉलिक्यूल्स थे, ये डॉट मतलब मल्टीप्लाई फाइव एच टू मतलब पांच पानी के मॉलिक्यूल्स थे। इसका नाम क्या होता है मालूम है? Copper sulphate pentahydrate. Copper sulphate pentahydrate, pentahydrate मतलब पांच वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट। जब मैंने इसको हीट किया बेसिकली तो मुझे C U S O four plus five H two O, तो पांच वाटर चला गया और मुझे C U S O four मिल गया। ये है एनहाइड्रियस कॉपर सल्फेट। ये क्या है? Anhydrous copper sulphate. खैर मैं यहाँ पे एक चीज और लिख सकता हूँ कि ये एक हीट किया है मैंने, तो मैं यहाँ पे एरो पे ऐसे दिखा सकता हूँ कि मैंने इसको हीट किया है। ये डेल्टा का सिंबल मतलब हीट होता है। इस तरीके से भी मैं इस चीज को लिख सकता हूँ, copper sulphate dot five H T O, मतलब ये हो गया तुम्हारा copper sulphate pentahydrate plus heat, मतलब ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है। और जब मैं ऐसा करूंगा तो मुझे सी यू एस ओ फोर मिलेगा प्लस मुझे फाइव एच टू ओ मिलेगा, तो ये पानी के मॉलिक्यूल्स एवापोरेट हो जाएंगे। तो आई होप कि तुम्हें यहां तक क्लियर हो चुका होगा सारी चीजें। Let's move further. On the inner side of the test tube you will see condensed water droplets. आप अंदर में कंडेंस्ड वाटर ड्रॉपलेट भी देख पाओगे। On adding water to anhydrous copper sulphate, अब मान लो इस एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट में बूंद बूंद करके पानी डालता हूं, it turns back into blue crystalline form. तो ये फिर से फिर से ब्लू क्रिस्टलाइन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब अगर मैंने गर्म किया तो पानी उड़ जाएगा, पानी डालूंगा तो फिर क्रिस्टल बन जाएगा वो। सिंपल था। देखो कंक्लूजन क्या निकलता है इससे। On heating the crystalline structure, अगर मेरे पास एक क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर और उसको मैं हीट करता हूं, structure of blue vitriol broken down to form colourless powder and water came out of it. तो ये जो ब्लू विट्रॉल था वो गर्म होकर के उसके अंदर से पानी निकल गया और वो एनहाइड्रस पाउडर बन गया, एनहाइड्रस सॉल्ट बन गया। लेकिन दिस वाटर वाज, लेकिन जब मैंने फिर से पानी डाला तो वो नॉर्मल हो गया। This water was a part of crystal structure of blue vitriol. वो जो वाटर था, जो पांच वाटर था पेंटाहाइड्रेट, पांच वाटर जो था वो, ये जो ब्लू विट्रॉल था उसके वाटर के क्रिस्टल का स्ट्रक्चर था, and it is called as water of crystallization. उसी को हम वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं। समझो इस बात को आप इस तरीके से कि जब किसी भी सॉल्ट के अंदर वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं और अगर वो एक क्रिस्टल के फॉर्म में है तो वो एक क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है और उसके अंदर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, वाटर के मॉलिक्यूल्स है।
कोई बात नहीं, हीट करने से उड़ जाता है और फिर डालने से वापस आ जाता है। लेट्स टेक सम क्वेश्चंस, लेकिन उससे पहले एक चीज और बता देता हूं मैं आपको। On adding water to white powder, जो व्हाइट पाउडर होता है जिसमें जब हमने पानी डाला, was formed which the same colour of the solution in the first test tube. तो बेसिकली फिर से ब्लू विट्रॉल में कन्वर्ट हो गया, उसमें पानी जो थे वो रिस्टोर हो गया। From this we come to know that chemical change has occurred in the crystals of blue vitriol due to heating. इससे हमें समझ में आता है कि जब हमने हीट किया तो उसमें केमिकल चेंज हुआ, वाटर उसने लूज कर दिया। Great. Losing water on heating blue vitriol, breaking down the crystal structure, losing blue vitriol, regaining, uh, regaining the blue or adding water was all physical changes. अब देखो, जब मैंने यहां पे पूरे लिखने का मतलब क्या मैं बताता हूं। जब मैंने ब्लू वाटर, ब्लू CuSO4 को, मतलब बेसिकली जो मेरा पास ब्लू विट्रॉल था CuSO4 pentahydrate, जब मैं उसको हीट किया था तो उसमें से क्या हुआ था, उसमें से वाटर चला गया था। फिर से जब मैंने पानी डाला तो वापस से आ गया। ये सारा का सारा एक फिजिकल चेंज था। ये क्या था, सारा का सारा फिजिकल चेंज था। इसके लिए रिवर्सिबल था। अगर तुम ब्लू वाले से अगर व्हाइट वाला बना रहे हो तो व्हाइट वाले से ब्लू वाला भी तुम बना पा रहे हो, रिवर्सिबल है। दैट मींस कि it's a physical change. Is it clear? Let me ask you some question. Anhydrous copper sulphate appear dash in colour. Anhydrous मतलब जिसमें पानी नहीं है, वो ब्लू होता है, येलो होता है, रेड होता है या व्हाइट होता है। तुम कमेंट करके आंसर बताओगे। Next question, chemical formula blue vitriol. Chemical formula blue vitriol जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट भी बोलते हैं, उसका फॉर्मूला क्या है इनमें से? अब शायद तुम्हें समझ में आ गया होगा कि ए बी सी डी में से कौन सा है। लेट्स मूव फर्दर और बात करते हैं, एक और एक्टिविटी की बात करते हैं फ्रॉम वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। ये काफी प्यारा एक्टिविटी है। इसमें हमारे पास कुछ अपरेटस चाहिए, जैसे कि आपके पास एक बर्नर चाहिए, एक बेसिकली एवापोरेटिंग डिश चाहिए, फिर तुम्हारे पास एक ऐसा स्टैंड चाहिए और तुम्हें एक केमिकल चाहिए जिसका नाम है एलम। एलम मतलब फिटकिरी, ठीक है, जो दाढ़ी वाड़ी करने के बाद लगाते हैं। ग्रेट। हम क्या करेंगे, इस डिश में हम क्या करेंगे, थोड़े से क्रिस्टल्स डाल देंगे एलम के। Take small amount of alum in the evaporating dish. Great. नीचे से ये लगा के अब हम हीट करेंगे। Keep the dish on the tripod stand. ये ट्राइपॉड स्टैंड पे हमने डाल दिया। इसको ट्राइपॉड क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसके तीन पैर होते हैं, ट्राई, ठीक है। And heat it with the help of burner. Burner की मदद से हम धीरे धीरे इसको हीट कर रहे हैं। अब जब मैं इसको हीट करना शुरू करता हूँ, when the alum is heated it melts, वो पिघलना शुरू कर देता है। और 92 डिग्री सेल्सियस पे जब टेम्परेचर यहाँ का 92 डिग्री सेल्सियस पहुंचेगा तो ये पिघलना शुरू कर देगा और उसके अंदर जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, जो क्रिस्टल है इसके अंदर वाटर है बेसिकली, वो क्या होगा, वो लूज करना शुरू कर देगा एंड स्वेल्स अप, और ये थोड़ा ऐसा मतलब फूड कैसे स्वेल होने लगेगा अराउंड 200 डिग्री सेल्सियस। अब बात ध्यान से सुनना, the swollen mass of alum, जो एलम का जो सोलन मास है, ठीक है, is called as burnt alum. Burnt alum बुलाते हैं या फिर पफ्ड एलम बुलाते हैं उसको।
बस याद रखना क्योंकि अगर एमसीक्यू में कुछ क्वेश्चन पूछा तो तुम्हें आना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे हम जरा रिएक्शन देखते हैं कि ये कैसा होगा। C U S O four dot A L bracket में S O four thrice dot twenty four H two O. तो ये क्या है, बेसिकली एलम का फॉर्मूला है। This is the formula for alum. यहाँ पे ट्वेंटी फोर एच टू ओ है, ये क्या है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। तो बेसिकली इसको जब मैंने हीट किया, फिर से मुझे यहाँ पे वो सिंबल दिखाना पड़ेगा हीट वाला, राइट, या फिर मैं ऐसे लिख सकता हूँ एलएचएस में हीट। तो जब मैंने इसको हीट किया बच्चा, तो क्या हुआ, मुझे सी यू एस ओ फोर मिला, A L two S O four thrice मिला और मुझे ट्वेंटी फोर एच टू ओ अलग हो गया, मतलब ये एवापोरेट हो गया बेसिकली। Is it clear? अच्छा, तो मैं कहता हूं the molecule of water of crystallization a part of internal arrangement of the crystal. ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे उधर पांच एच टू ओ था, यहाँ पे जैसे कि आपके पास, अ, ट्वेंटी फोर एच टू ओ था, ये बेसिकली क्या होता है, internal arrangement of the crystal का एक पार्ट होता है। अच्छा, नेक्स्ट मैं कहता हूं जब मैं हीट करता हूं, ऑन हीटिंग और just by keeping heating the water of crystallization is lost. तो जैसे तुम उसको खुले में ऐसे रख देते हो या फिर बेसिकली तुम क्या करते हो, उसको हीट करते हो, तो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन वो खोने लगता है and the crystalline shape of that part is lost, और उसका जो क्रिस्टलाइन शेप है वो भी वो धीरे धीरे लूज कर देता है। तो water of crystallization is present in definite proportion of the chemical formula of the compound. और हर एक चीज में अलग अलग चीजों के लिए उसके अंदर कितना वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होगा, ये एक फिक्स्ड वैल्यू है और उसमें उतना ही होता है, एक डिफाइनाइट प्रोपोर्शन में होता है। टेक्स्ट बुक के हर एक लाइन को मैंने एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश की है। कुछ एग्जांपल लेता हूं मैं, जैसे क्रिस्टलाइन ब्लू विट्रॉल हमने अभी देखा था, C U S O four dot five H T O, copper sulphate pentahydrate भी बुलाते हैं इसको, ये ब्लू कलर का होता है, right. Crystalline ferrous sulphate, green vitriol भी बुलाते हैं, फेरस सल्फेट इसको हम बोल सकते हैं हेप्टाहाइड्रेट, इसको हम हेप्टाहाइड्रेट बोल सकते हैं, सात है इसमें, ठीक है, सेवन एच टू तो ये ग्रीन कलर का होता है। Crystalline washing soda, sodium carbonate decahydrate भी बोलते हैं इसको, टेन एच टू है इसमें, तो ये व्हाइट कलर का होता है। क्रिस्टलाइन एलम जो कि अभी अभी हमने देखा वो भी व्हाइट कलर का होता है, उसमें ट्वेंटी फोर एच टू होता है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। ग्रेट, काफी एग्जांपल ले लिए, कुछ क्वेश्चन देखते हैं। The swollen mass of alum is called, swollen की स्पेलिंग गलत है, इग्नोर कर देना उसको, थोड़ा सा माफी चाहता हूं मैं। Dried alum, burnt alum, puffed alum, none, ऐसा एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, दैट्स द रीजन मैं आपसे पूछ रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, alum on heating loses dash molecules of water. Alum के अंदर कितने मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर होते हैं, मतलब वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कितने होते हैं जो हीट करने पे वो लूज करता है। फाइव, सेवन, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी एट। आपको कमेंट में जवाब देना है। चलिए मैं एक बार चेक करता हूँ रिकॉर्डिंग हो रहा है नहीं हो रहा है, मजबूत रिकॉर्डिंग हो रहा है। Let's move further. बच्चों मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि मैं अनअकैडमी पे भी पढ़ाता हूं। This is how my Unacademy profile looks like. इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। काफी सारे बच्चे आते हैं डेली लाइव क्लासेस में, मुझसे सीखते हैं, आप भी आ सकते हो सीखने के लिए। There are some free courses, जो FREE class है जो आज मैं लेने वाला हूँ। तो बेसिकली आप देख सकते हो कि एक FREE class है जिसको आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हो just by using this code S J super ten.
यहाँ पे हम बात कर रहे होंगे chemistry में से अंडरस्टैंडिंग मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। आपको, आप में से काफी सारे बच्चों को इस चीज में तकलीफ होती होगी कि एलिमेंट समझ नहीं आता, कौन से एलिमेंट का क्या नाम है, कौन सा मेटल है, कौन सा नॉन मेटल है। तो जब आप ये मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के बारे में समझ लोगे, जब आप इसको अंडरस्टैंड कर लोगे, तो आपको ये बहुत आसानी से समझ में आएगा। जब भी आप ये लेक्चर देखते हो तो इस लेक्चर को देखने के बाद मैं आपसे रिकमेंड करना, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, रिकमेंड भी कर रहा हूँ, रिक्वेस्ट भी कर रहा हूँ कि आप ये वाले लेक्चर को जाकर के देखना, इसकी रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल रहेगी या फिर आप लाइव क्लास में भी अगर आ सकते हो तो आ जाना। बस इस क्लास को खोलने के लिए एक पासवर्ड समझ लो, S J super ten, this is the password to open this class. ठीक है, ये सब लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है। एक और बात इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूं मैं आपके साथ कि कुछ, आ, कुछ नए कोर्सेज भी आ रहे हैं, जैसे कि देखो ये कोर्स एक स्टार्ट हुआ है जिसमें मैं साइंस पढ़ा रहा हूँ, श्वेता मैम एसएसटी पढ़ा रही हैं और मैथ्स पढ़ा रहे हैं विनय बजाज सर। आ, इस कोर्स में हम पूरा का पूरा साइंस डिटेल में पढ़ाने वाले हैं, जो जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है Class 9 पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप इस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हो, इसका भी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। किसी भी चीज को ज्वाइन करने के लिए आपको बस जो कोड यूज करना है that is S J super ten. अगर बच्चा आप अनअकैडमी प्ले सब्सक्रिप्शन लेने जाते हो तो जितने भी नए ऑफर्स होते हैं वो भी आपको मिल जाते हैं by using this code S J super ten. तो all the very best. Description में मैंने सारे लिंक डाल दिए मेरे प्रोफाइल का, ठीक है, ये जो मेरा प्रोफाइल है बच्चा उसका लिंक मैंने डाल दिया है, उसके बाद ये FREE class का लिंक मैंने डाल दिया है और बाद में मैंने ये कोर्स का भी लिंक डाल दिया है, तो आप जा करके उसको विजिट कर सकते हो। मेरे प्रोफाइल में और भी बहुत सारे लेक्चर्स होंगे, आप उनको भी देख सकते हो। All the very best, do check the links in the description, class के बाद चेक कर लेना and don't forget to use code H S super ten to access it for free. चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। Let's talk about ionic compounds and electrical conductivity. Now ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें शायद तुम्हें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। उसके अलावा मैं एक बात और ऑनेस्टली बता रहा हूं कि इस टॉपिक को मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं लेने वाला हूं जितना आपके टेक्स्ट बुक में लिखा है, क्योंकि I honestly no कि तुम में से काफी लोगों को नहीं समझ में आएगा और तुम्हें लगेगा कि chemistry हार्ड है, बट वो सारी चीजें मैं आपको सिखाऊंगा जो उन चीजों को समझने के लिए जरूरी होता है। तो अगर आप इस लेक्चर को देख रहे हो तो थोड़ी चीजें आपको खुद भी करनी है। खैर मैंने सारे नोट्स बनाए थे बट I thought कि ये अभी नहीं पढ़ाएंगे, ये किसी दिन लाइव लेक्चर में पढ़ाएंगे तो बच्चों को ज्यादा बेटर समझ में आएगा। It will be like one to one interaction. चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, एक एक्टिविटी करते हैं और इस एक्टिविटी में क्या करना है, हमें टेस्ट करना है। एम है हमारा testing the electrical conductivity of solution, कि कोई भी सॉल्यूशन क्या इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है या नहीं कर सकता है। हम Acids Bases और सॉल्ट्स की बात करने वाले हैं। चलिए देखते हैं। To test the electrical conductivity of the following solution and record the observation. हम क्या करेंगे, कुछ सॉल्यूशन लेते हैं, जैसे एक ग्राम सोडियम क्लोराइड हम 50 ml water में डालेंगे, मतलब नमक को हम बेसिकली 50 ml पानी में डाल रहे हैं। फिर हम लोग लेंगे कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन और देखेंगे कि क्या ये कर पाता है इन 50 ml water, क्या ये कंडक्ट कर पाता है। हम एक ग्राम ग्लूकोज का भी सॉल्यूशन लेके देखेंगे 50 मिलीलीटर वाटर में, ठीक है। उसके बाद हम एक ग्राम यूरिया का सॉल्यूशन लेके देखेंगे। फिर हम पांच ग्राम डाइल्यूट H2SO4 जो कि एक एसिड है उसको 50 ml water में मिलाएंगे और देखेंगे क्या ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है कि नहीं करता है। फिर हम 5 ml dilute NaOH जो कि एक बेस है उसको 50 ml water में लेंगे और हम देखेंगे। आपको मैं समझाता हूं कैसे करना है, इन सबको एक एक बार चेक करना है, देखिएगा ध्यान से।
Prepare a solution of 1 gram sodium chloride in 50 ml water. Basically आपको इस तरीके से एक बीकर लेना, उसके अंदर 50 ml water डालना है, 1 ग्राम सोडियम क्लोराइड डालना, उनका एक सॉल्यूशन बन जाएगा, ठीक है, सिंपल। तो बेसिकली आप 50 ml का सॉल्यूशन बनाओगे जिसमें आप 1 ग्राम सोडियम क्लोराइड डालोगे, 50 ml water डालोगे, डन। चलो थोड़ा सा बातों को मैं ऐसा थोड़ा, आप अगर एक्यूरेसी देखने जाओगे तो थोड़ा आगे पीछे, लेकिन आप कॉन्सेप्ट पे ध्यान दो प्लीज, ठीक है। आगे का चलते हैं। तो बेसिकली मान लो मेरे पास ये NaCl solution है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे एक सपोर्ट डाल देना है, बताता हूँ क्यों। फिर मैं क्या करूंगा, एक 6 वोल्ट का एक बैटरी लूंगा, उस बैटरी का एक टर्मिनल मैं डायरेक्टली डाल दूंगा और जो मेरा दूसरा टर्मिनल होगा, ठीक है, यहाँ पे देखो उसको, यहाँ पे एक टर्मिनल को मैं डायरेक्टली इस वायर में डाल दूंगा, थोड़ा सा यहाँ से मैं वायर को छील दूंगा, काट दूंगा, और ये जो वायर का जो बेयर एंड है, मतलब जो खुला हुआ होता है, उसको डायरेक्टली इसमें डिप कर दूंगा। जो दूसरा वाला एंड होगा उसमें मैं एक प्लग की लगाऊंगा और एक होल्डर में एक बल्ब लगाऊंगा, ठीक है, दूसरे वाले निगेटिव टर्मिनल में, ये पॉजिटिव है मान लो, तो निगेटिव वाले टर्मिनल में मैं लगाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे वही सारी चीजें लिखी हुई हैं, यही सारी चीजें लिखी हुई हैं कि एक में आप डायरेक्टली डाल दो, दूसरे को आप इस तरीके से कनेक्ट कर लो। यहाँ तक सिंपल है, आपको अरेंजमेंट समझ में आ गया होगा, आप ये रीड भी कर सकते हो चाहिए तो। अब ध्यान से सुनना, अब ध्यान से सुनना। अब मैं क्या करूंगा, इस प्लग की को चालू करूंगा। ये प्लग की अभी बंद है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखना आपको, यहाँ पे इसको मैंने चालू कर दिया। जैसे ही मैं इसको चालू करूंगा ये बल्ब ग्लो होगा। अब एक बात ध्यान से देखने वाली बात है कि इलेक्ट्रिसिटी को चलने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करने के लिए सर्किट कंप्लीट होना चाहिए। आपने इस तरीके का देखा होगा इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर अगर आपने पढ़ा है तो, तो मान लो इस तरीके से एक बल्ब लगाते हैं हम, ठीक है, और यहाँ पे हम एक बैटरी लगाते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम एक की लगाते हैं, और ये सर्किट पूरा कंप्लीट होता है, राइट, ये सर्किट पूरा कंप्लीट होता है। लेकिन अगर यहाँ पे अगर आप देखोगे एक तरीके से, यहाँ पे ध्यान से देखो, तो यहाँ पे आप देखोगे तो वायर यहाँ से जाके यहाँ गया, कंप्लीट नहीं हो रहा, वापस बैटरी में नहीं आ रहा, यहाँ पे जाके यहाँ गया, वापस नहीं आ रहा। फिर भी अगर ये बल्ब ग्लो हो रहा है, मतलब कि ये जो चीज है ये सर्किट को कंप्लीट कर रही है, राइट, ये कहीं ना कहीं सर्किट को कंप्लीट कर रही है, तभी तो ये ग्लो कर पा रहा है। चलो खैर हमें पता चल गया, ठीक है, इससे हमें पता चल गया कि भैया अगर मेरे पास NaCl है, ठीक है, अगर मेरे पास NaCl है तो मेरा बल्ब ग्लो करेगा क्योंकि NaCl एक कंडक्टर है। Is it clear? NaCl क्या है? एक कंडक्टर है, ऐसा मुझे समझ में आ गया। NaCl का सॉल्यूशन क्या है? एक कंडक्टर है। सेम चीज मैं बाकी चीजों के साथ करके देखूंगा, यही प्रोसीजर मैं रिपीट करूंगा और अपना ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड करूंगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो वायर है इसको मुझे हर बार धो लेना है और ये बीकर को धो लेना है कि पुरानी वाली चीज रह ना जाए। डन, वो यहाँ पे लिखा है। तो अब अलग अलग चीजों के साथ जब मैं यही चीज करूंगा, CuSO4 डाल के देखूंगा तो बल्ब ग्लो होगा, मतलब ये कंडक्टर है। मैं ग्लूकोज जब डाल के देखूंगा, ग्लूकोज का सॉल्यूशन लूंगा इसी तरीके से पानी में, तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा, मतलब ये नॉन कंडक्टर है। यूरिया का सॉल्यूशन लूंगा तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा, मतलब वो नॉन कंडक्टर है। जब एक एसिड लूंगा मैं H2SO4 तो वो ग्लो करेगा क्योंकि वो कंडक्टर है। जब मैं सोडियम हाइड्रोक्साइड लूंगा तो वो ग्लो करेगा जो क्योंकि वो एक कंडक्टर है। इससे मुझे एक समझ में आता है कि कौन सी चीजें कंडक्टर होती हैं और कौन सी चीजें कंडक्टर नहीं होती है। अब वो कंडक्ट क्यों कर रहा था उसके बारे में हम बात करेंगे, बट पहले कुछ क्वेश्चंस है। Which of the following solution shows electrical conductivity, आपको इनमें से बताना है NaCl, glucose, urea, none. ठीक है, चलो Ionic compounds and electrical conductivity की बात करते हैं। देखो, टू अंडरस्टैंड दिस फिनोमिनन कि भाई ये क्यों जला, let's understand dissociation of ions and electrical conductivity. Dissociation of ions आपको पता है, जैसे कि NaCl में कोई पानी में डालूंगा तो Na plus अलग हो जाएगा, Cl minus अलग हो जाएगा, ये सब आपको ऑलरेडी पता है। The bulb glows only when the electric current passes through it. Bulb तो खाली तभी ग्लो करेगा जब उसके अंदर से इलेक्ट्रिक करंट पास होगा। दूसरी बात, and this can happen only when the electric circuit is complete. ये खाली तब हो सकता है जब इलेक्ट्रिक सर्किट कंप्लीट होगा। इन द अबव एक्टिविटी, अभी जो हमने एक्टिविटी किया कुछ, circuit was found to be complete when aqueous solution of NaCl, copper sulphate, CuSO, H2SO4 and NaOH was formed. तो ये सारी चीजें जब थी तब मुझे पता चला कि सर्किट कंप्लीट हो रहा है, बल्ब ग्लो हो रहा है, बाकियों में नहीं हुआ। This means that the solutions are conductor of electricity. इसका मतलब यह है कि वो जो सॉल्यूशंस थे वो कंडक्टर थे इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन कैसे, इसके बारे में बात करेंगे। तो therefore the aqueous solution of all this contain large number of cation and anion. इस चीज को मैं बहुत अच्छे से तुम्हें एक बार बताना चाहता हूँ, यहाँ पे समझना। मैं कुछ एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कि हम NaOH ले लेते हैं। जब मैं NaOH को वाटर में डालता हूँ, तुमको ये पढ़ाया गया वैसे, और मैं इसका डिसोसिएशन करता हूँ, ठीक है, तो मुझे Na plus मिलता है और Cl minus मिलता है। Na plus एक कैटायन और Cl minus एक एनायन। ये दोनों फ्री चार्जेस है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज बाकी है और इसके ऊपर निगेटिव चार्ज है, तो दे आर चार्जेस, इनके ऊपर फ्री चार्जेस है, समझ रहे हो? पॉजिटिव वाले को कैटायन बोलते हैं, निगेटिव वाले को एनायन बोलते हैं। यही चीज होता है जब मैं एक एसिड में डालता हूं तो मुझे H plus और Cl minus मिलता है। यही चीज होता है तब जब मैं बेसिकली, अ, CuSO4 में डालता हूं। तो इस तरीके से जो चीजें होती है ना, इनके पास फ्री चार्जेस होती है और यही फ्री चार्जेस सर्किट को कंप्लीट करके फ्लो करने में मदद करती है। समझना जरा। When the liquid or a solution in the circuit, two rods, wires or plates are immersed to it. जो हमने बेयर एंड ऑफ वायर डाला था, these are called as electrodes. उसको हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड्स। जो इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करने देगा वो रॉड, सिंपल सी बात है, ठीक है। Electrodes are usually made up of conducting solid. Electrode उन चीजों का बनाया जाता है जो कंडक्टिंग सॉलिड होता है। ये कंडक्टर है और वो सॉलिड स्टेट में होगा। Great. The electrode connected to the negative terminal of the battery, negative terminal of the battery से जिस इलेक्ट्रोड को हमने कनेक्ट किया था by means of conducting wire is called as cathode. मतलब कैथोड एक निगेटिव इलेक्ट्रोड है। यहां पे हम याद करेंगे इसको, आज, आज के आज हम इसको याद कर लेंगे, इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ये जिंदगी परेशान कर देता है हमारा। कैथोड एक निगेटिव इलेक्ट्रोड है, वेरी गुड। अच्छा, फिर बोल रहा है and the electrode connected to the positive terminal of a battery is called as anode. तो जो पॉजिटिव है, एनोड जो है वो क्या है? पॉजिटिव है। वेरी गुड। थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि कैटायन जो होता है वो पॉजिटिव होता है, कैटायन पॉजिटिव होता है, एनायन निगेटिव होता है। हम्म, कैटायन पॉजिटिव होता है, एनायन निगेटिव होता है, सही है। एनायन क्या होता है? निगेटिव होता है। अब यहां पे हमें एक बात समझ में आता है कि ये सी सी वाला उल्टा है, ए ए वाला उल्टा है, ये बात याद रखना है। कैथोड एक निगेटिव इलेक्ट्रोड है, ठीक है, कैटायन एक पॉजिटिव आयन है, एनायन एक पॉजिटिव आयन है, एनोड एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है। आप इसको समझ में आया? मतलब इससे ये समझ में आता है जो कैटायन होगा वो कैथोड की तरफ जाएगा और जो एनायन होगा वो एनोड की तरफ जाएगा। बात करते हैं इसके बारे में। चलो देखो, चलो अब यहां पे देखो, ये वाला पॉजिटिव है, मतलब ये क्या है? पॉजिटिव वाला क्या था? हमारा एनोड था। ये वाला निगेटिव है, मतलब ये क्या है? कैथोड है। ये क्या है? कैथोड है। ग्रेट। ये एनायन है, ये कैटायन है, ये कैटायन है पॉजिटिव वाला और ये एनायन है। यहां पे सब कुछ लिखा है मैंने, ठीक है, तुम्हें याद रखना है। अब देखो क्या होगा, ये रैंडम डायरेक्शन में घूम रहा था, लेकिन जब मैंने ये बल्ब को डाला, बेसिकली ये सब सर्किट का मैंने अरेंजमेंट किया, तो मुझे पता चला ड्यू टू दिस मोबिलिटी, मतलब ये लिक्विड के अंदर चीजें मूव, मूव होती रहती है, charges, due to the mobility the positively charge cation in the solution, cation positively charge होता है, ये वाला पॉजिटिव वाला, in the solution are attracted towards negative electrode और कैथोड। ये निगेटिव जो इलेक्ट्रोड है यहाँ पे, जो कैथोड है उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, ठीक है, and move towards the cathode. And other hand the negatively charge anions, ये जो निगेटिव चार्ज वाला एनायन है वो पॉजिटिवली चार्ज एनोड की तरफ मूव होगा, पॉजिटिव वाला निगेटिव की तरफ, निगेटिव वाला पॉजिटिव की तरफ। सिंपल। यहां पे फिर से एक बार लिख देता हूं मैं कि ये जो इलेक्ट्रोड है तुम्हारा, इसको हम कैथोड कहते हैं, ये जो तुम्हारा इलेक्ट्रोड है उसको हम एनोड कहते हैं, ये जो तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज है उसको कैटायन कहते हैं, और ये जो तुम्हारा निगेटिव चार्ज है उसको एनायन कहते हैं। तो बात तो सिंपल है, बात तो सही है, ए ए के पास जाएगा, सी सी के पास जाएगा, लेकिन यहां पे कैथोड निगेटिव है और ये कैटायन पॉजिटिव है, एनोड निगेटिव इलेक्ट्रोड है और ये पॉजिटिव, ये एनोड एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है और ये एक negative ion, opposite charges attract each other. I hope कि तुम्हें समझ आ गया होगा। The movement of ions in the solution toward the respective electrodes amounts to the conduction of electricity to the solution. अब यही जो तुम्हारे आयंस है पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज, यही जो रेस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड्स की तरफ जा रहे हैं पॉजिटिव और निगेटिव वाले की तरफ, यही इस सर्किट को कंप्लीट होने में मदद करता है और चार्जेस को फ्लो करने देता है। Is it very simple? काफी आसान है। From this, you will understand that those liquid or solution which contain large number of dissociated ions conduct electricity. इससे हमें यह समझ में आता है तो जो भी चीजों के पास large number of dissociated ion होगा, जब वो डिसोसिएट होगा तो अगर वो बहुत सारा फ्री आयंस दे रहा है कैटायन एनायन, वही इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाएगा, बाकी कोई इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर पाएगा। Is it clear?
Is it clear to my all super learners? यहां पे चैप्टर होता है समाप्त। और अगर आप चैनल पर नए हो और यहां तक देख रहे हो तो सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा, बस वीडियो को शेयर करना मत भूलना किसी तीन अपने अच्छे दोस्तों तक कि उनको भी ये चैप्टर आसान लगे। सारे चैप्टर्स का वीडियोस अपलोड हो चुका है, मतलब इसके सारे लेक्चर्स वीडियो अपलोड हो चुके हैं और बहुत सारे चैप्टर्स अपलोड हो चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक करके अपनी अटेंडेंस लगा देना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को चेक कर लेना एंड बस पढ़ते रहना। एंड नेक्स्ट चैप्टर में डालने वाला यूजफुल एंड हार्मफुल माइक्रोब्स, जो कल नहीं आएगा, आई थिंक कल नहीं आएगा, परसों आएगा, परसों या एक दो दिन बाद आएगा, क्योंकि उसका नोट्स बना रहा हूं मैं, तो जैसे नोट्स बन जाता है वन शॉट में डाल देंगे तो एक ही लेक्चर में पूरा वीडियो खत्म, पूरा चैप्टर खत्म, एक ही वीडियो में पूरा चैप्टर खत्म। चलो all the best, very all the very best. अपना अपना ख्याल रखना, पढ़ाई करते रहो, मजे करो, जिंदगी में पढ़ना भी है और मजे भी करना है, ठीक है, कोई लोड नहीं लेना है। Thank you so much, take care, have a good day, happy learning.